Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी ग्लूकोमा की दवा के बारे में कि जिसके अंदर आपकी आंखों का प्रेशर जो है वो बढ़ता है, जिसको काला मोतिया भी कहा जाता है, और इसके कारण आपकी आंखों में भारीपन जैसा आप महसूस करते हैं। तो उसके इलाज में जो पांच सबसे बेस्ट मेडिकेशन है उसके बारे में सीखते हैं आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखे अलग अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पे ग्लूकोमा के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही सीखे अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवा यूज़ होती है, उनके dose, side effect, warning, contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब समझिए ग्लूकोमा क्या है। तो ग्लूकोमा मतलब कि ऐसी मेडिकल कंडीशन कि जिसके अंदर हमारी आंखों में जो ऑप्टिक नर्व्स होती है वो डैमेज हो जाती है, और ये ऑप्टिक नर्व हमारी विज़न के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि जब तक ये हमारी ऑप्टिक नर्व अच्छी होती है, हेल्दी होती है, तब तब आंखों की रोशनी जो है वह काफ़ी अच्छी रहती है। बट जब ये अलग अलग रीज़न से ये ऑप्टिक नर्व समझो कि डैमेज होती है, कि समझो कि आँख में जो ये प्रेशर है वो बढ़ता है, तो प्रेशर के कारण भी ये ऑप्टिक नर्व जो है वो डैमेज हो जाती है। और उससे मेनली प्रॉब्लम क्या होता है कि हमारी विज़न के ऊपर जो है वो असर पड़ता है। तो ये कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए जो मेडिकेशंस यूज़ की जाती है उसके बारे में हम आज डिटेल में स्टडी करेंगे। तो ऑप्टिक नर्व स्पेशली विज़न के लिए ज़रूरी है, और अगर ये कम्प्लीटली डैमेज हो जाती है तो हमारे विज़न के ऊपर असर होता है, और कई बार ब्लाइंडनेस भी एक रीज़न बनता है कि जो कम्प्लीटली आंखों की रोशनी जो है वो छिन जाती है कुछ लोगों की, तो उनके लिए ग्लूकोमा भी एक रीज़न होता है। तो ग्लूकोमा के रीज़न एक ही है मेन कि ये जो प्रेशर बढ़ता है आंखों में, कि जिसको Intraocular pressure कहा जाता है, आईओपी, तो वो बढ़ने के कारण आपके जो ऑप्टिक नर्व है वो डैमेज हो जाती है, और ये ऑप्टिक नर्व ही आंखों की रोशनी के लिए जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। तो ये एक प्रॉब्लम होता है ग्लूकोमा के अंदर। तो यहाँ पे आप देखो कि Normal eye pressure जो होता है वो 12 से लेकर 22 तक होता है मिलीमीटर मर्क्यूरी यूनिट में, बट ये प्रेशर समझो कि 22 से भी ऊपर रहता है और काफ़ी लंबे समय तक ये प्रेशर काफ़ी हाई रहता है, तो आपके आँख के पीछे की तरफ आई ये ऑप्टिक नर्व जो है वो डैमेज हो जाती है। और ये कंडीशन को हम ऑक्यूलर हाइपरटेंशन भी कहते हैं कि जब प्रेशर काफ़ी ज़्यादा रहता है और वो प्रेशर के कारण जब आपकी ऑप्टिक नर्व्स डैमेज होती है, तो उसमें प्रॉब्लम क्या होता है, तो दो टाइप का ग्लूकोमा हो सकता है, एक होता है ओपन एंगल और दूसरा एक्यूट एंगल क्लोजर ग्लूकोमा जो कहा जाता है, जिसके अंदर आंखों में दर्द होता है, नोजिया, वॉमिटिंग, विज़न ब्लर हो जाती है। फिर किसी भी लाइट या फिर रोशनी के आसपास आपको जो है वो हेलोज देखने को मिलता है, आंखों में रेडनेस हो जाती है, टनल विज़न जैसा आप फील करते हैं और ब्लाइंड स्पॉट जैसे भी आपको कुछ पैच आपके आंखों में जो है वो बनते हैं कि जो पैची ब्लाइंड स्पॉट जिनको कहा जाता है। तो इसका डायग्नोसिस कैसे हो? तो सबसे पहले आपको आपके ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट या फिर आई स्पेशलिस्ट को दिखाना चाहिए कि जो अलग अलग तरीके से आपका डायग्नोसिस करेंगे। सबसे पहले तो वो मेज़र करेंगे Intraocular pressure जो है वो कितना है आपकी आंखों में, कि जिसके लिए वो टोनोमेट्री को यूज़ करेंगे। उसके बाद विजुअल फील्ड टेस्ट भी आपका चेक कर सकते हैं, पैचीमेट्री करेंगे, गोनियोस्कोपी, और इस तरह से प्रॉपर पता चलेगा कि आपकी ऑप्टिक नर्व कितनी डैमेज है या फिर वीक हो चुकी है। तो ग्लूकोमा का इलाज हो सकता है, ट्रीटमेंट हो सकता है कि अगर आप स्टार्टिंग में ही उसका जो है वो ट्रीटमेंट शुरू कर दो, कि आप प्रॉपर आई ड्रॉप्स यूज़ करना शुरू कर दे, और जो न्यूरॉन्स के लिए हेल्दीनेस के लिए जो मेडिकेशंस होती है, जैसे कि ओरल में जो मेकाबोलामाइन के जो टैबलेट्स आते हैं, कि जो स्पेशली बी ट्वेल्व के जो कुछ ऐसे टैबलेट्स आते हैं, सबलिंगुअल टैबलेट्स आती है, तो उससे भी आपकी ऑप्टिक नर्व जो है वो हेल्दी रहेगी और आंखों की रोशनी के ऊपर कुछ असर नहीं होगा। तो सर्जरी एंड दूसरे थेरापीज के भी ऑप्शन रहते हैं। फिर उसके बाद अगर ऑप्टिक नर्व और ज़्यादा डैमेज हो जाती है, बट जो मेडिकेशन से उसको ट्रीट करने के जो ऑप्शन है वो हम यहाँ पे सीखेंगे। तो ट्रीटमेंट के पांच बेस्ट ऑप्शन कौन से रहेंगे? तो एक है प्रोस्टाग्लैंडिन, सेकंड है beta blockers, alpha adrenergic agonist रहती है, carbonic anhydrase inhibitors, Rho kinase या फिर मियोटिक या फिर कोलिनर्जिक एजेंट। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले पांच बेस्ट में Prostaglandins. तो Prostaglandins ऐसी दवाई है कि जो इंक्रीज करती है आउटफ्लो, कि जो फ्लूइड होता है हमारी आंखों के अंदर की जो एक्वियस ह्यूमर कहा जाता है, तो उसका आउटफ्लो जो है वो इंक्रीज करा देते हैं, मतलब कि वो फ्लूइड आपके शरीर में से, आपकी आंखों में से जो है वो बाहर निकल जाता है और वो क्या करता है, रिड्यूस करता है आपकी आंखों का प्रेशर। तो उसमें जो ऑप्शन से आई ड्रॉप है वो है लेटानोप्रोस्ट करके है, फिर ट्रेवोप्रोस्ट करके है और टेफ्लोप्रोस्ट करके है और बीमाटोप्रोस्ट करके। तो ये जो प्रोस्ट वाली जो मेडिकेशन है खासकर लेटानोप्रोस्टिन बुनोद करके, तो ये सभी आई ड्रॉप्स में से कोई भी एक, जैसे कि आप यहाँ पे आप देख रहे हैं zero point double zero five percent concentration वाला ये लेनाटोप्रोस्ट का जो ऑप्थाल्मिक सॉल्यूशन, तो वो आप आपके ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट के सलाह के अकॉर्डिंग पेशेंट जो है वो यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह से ये ट्रेवोप्रोस्ट का भी आई ड्रॉप्स यहाँ पे आप देख रहे हैं। अब Prostaglandins कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि माइल्ड रेडनिंग जैसा आपको फील होता है ये आई ड्रॉप्स को डालने के बाद। स्टिंगिंग जैसा फील होता है आंखों में, जैसे कि कोई इंसेक्ट बाइट करता है और जैसे चुभता है तो चींटिया के काटने से जैसा थोड़ा सा चुभता है, या फिर किसी भी इंसेक्ट्स के काटने के बाद जो हमें फील होता है ऐसा स्टिंगिंग जैसा आप फील करते हैं, जैसे कोई बाइट हो रही है ऐसा आप फील करते हैं आंखों में। फिर डार्कनिंग हो जाती है आइरिस की, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करते हैं ये Prostaglandins. फिर जो पिगमेंट्स होता है आई लेसिस या फिर आईलिड्स की जो स्किन होती है वो डार्क होती है और कई बार ब्लर विजन जैसे कुछ टेम्पररी साइड इफ़ेक्ट्स ये आई ड्रॉप्स कर सकते हैं। तो अगर साइड इफ़ेक्ट्स और ज़्यादा सीवियर होते हैं तो तुरंत आपको मेडिकेशन जो है वो चेंज करने चाहिए। तो उसके बहुत सारे ऑप्शन हैं ग्लुकोमा के, जैसे हम मैं आपको बताने वाला हूँ कि पांच अलग अलग कैटेगरीज के मेडिकेशन है। तो सेकंड है वो है Beta blockers. तो Beta blockers क्या करती है, रिड्यूस करती है प्रोडक्शन ऑफ एक्वियस ह्यूमर की, जो एक्वियस ह्यूमर जो आपकी आंखों के अंदर बनता है उसका प्रोडक्शन करा दे कम कर देता है कि जिससे वो प्रेशर कम प्रोड्यूस करे और आपकी आंखों का प्रेशर जो है वो कम हो जाए। तो उसमें ऑप्शन है टिमोलोल का ऑप्शन है, बीटाक्सोलोल का ऑप्शन है। तो ये दो आई ड्रॉप्स और सबसे ज़्यादा फेमस है ये कैटेगरी के अंदर। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देखो कि 0.5 परसेंट के कॉन्सेंट्रेशन में अवेलेबल होता है बीटाक्सोलोल का और टिमोलोल भी 0.5 परसेंट कॉन्सेंट्रेशन में ये आई ड्रॉप्स अवेलेबल होते थे। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि ब्रीथिंग में कुछ लोग डिफ़िकल्ट फील करते हैं, हार्ट रेट स्लो होना, ब्लड प्रेशर लो होना, इम्पोटेंसी और फटीग मतलब कि थकान या फिर कमजोरी जैसा कुछ लोग फील करते हैं ये आई ड्रॉप्स के रेगुलर यूजेस पर। तीसरा ऑप्शन है वो है अल्फा एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट की जो ऐसी दवाइयाँ है कि स्पेशली ये भी आपके आंखों के अंदर जो प्रोडक्शन होता है एक्वियस ह्यूमर का उसको कम करा देते हैं कि जिससे उनका प्रेशर कम हो और साथ ही साथ उनका आउटफ्लो भी बढ़ाते हैं। तो दो तरीके से वो काम करती है कि उनका आउटफ्लो भी बढ़ा देती है एक्वियस ह्यूमर का, कि जो आंखों के अंदर जो एक फ्लूइड जमा हुआ होता है, और साथ ही साथ उनका प्रोडक्शन भी कम कर देती है, जिससे कि ये आई प्रेशर रिड्यूस करने में काफ़ी मदद करती है। तो एप्रा क्लोनिडिन करके एक आई ड्रॉप्स है कि जो 0.5 परसेंट के कॉन्सेंट्रेशन में खासकर अवेलेबल होते हैं। सेकंड है ब्रिमो निडिन करके हैं, यहाँ पे आप देखो ब्रिमोनिडिन के zero two zero point two percent के जो आई ड्रॉप्स है। तो ये दो ऑप्शंस बनते हैं अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकर्स में। तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स करेगी ब्रिमोनिडिन या फिर एप्राक्लोनिडिन की, जैसे कि irregular heart rate, high blood pressure, fatigue, red itchy और स्वोलन आई, मतलब कि आंखों में आपको कई बार रेडनेस, इचीनेस या फिर स्वोलन जैसा फील हो। बट ये तभी होता है कि जब आपको एलर्जी होती है कि अल्फा एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट के समझो कि आपको एलर्जी है तो ही ये साइड इफेक्ट होगा, वरना लोगों को ये साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते कि अगर आपको उसकी एलर्जी नहीं है। और ये कॉमन है ड्राई माउथ होने की, ये आई ड्रॉप्स डालने के बाद आपको प्यास ज़्यादा लगेगी, ड्राई माउथ जैसा आप फील करेंगे। वीडियो के बीच में आपको बता दूं कि हमारी जो एक सेकंड चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best. तो चौथा जो है वो है Carbonic anhydrase inhibitors. तो Carbonic anhydrase inhibitor क्या करते हैं, वो भी उसी तरह से काम करते हैं कि रिड्यूस कर देते हैं प्रोडक्शन जो एक्वियस ह्यूमर का है, कि जिससे आंखों में प्रेशर कम हो जाता है, कि जिसका एक फेमस मेडिकेशन है और Dorzolamide करके है कि डॉर्जोक्स के जो आई ड्रॉप्स जो सिप्ला बनाती है टू परसेंट के कॉन्सेंट्रेशन में, ये भी सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले आई ड्रॉप्स है कि जब आपकी आंखों में प्रेशर बढ़ता है और ग्लूकोमा के कंडीशन प्रोड्यूस होती है। फिर Brinzolamide करके है, यहाँ पे आप देखो कि Brinzolamide कई बार ब्रिमोनिडिन के साथ कॉम्बिनेशन में भी होता है। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि मेटालिक टेस्ट आप फील करते हैं आपके माउथ के अंदर, यूरिनेशन फ्रीक्वेंसी कई बार बढ़ाती है, टिंगलिंग्स होता है फिंगर्स के अंदर, साथों साथ जो आपका टो होता है वहाँ पे। पांचवा ऑप्शन है Rho kinase inhibitor का, कि जिसके अंदर Netarsudil करके जो मेडिकेशन है, एक ही ऑप्शन है उसके अंदर कि अगर जो हमने आगे में जो मेडिकेशंस देखी वो काम नहीं कर रही तो लास्ट एक ऑप्शन बनता है Netarsudil का, कि उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि आंखों में रेडनेस करवा सकते हैं, आंखों में डिस्कम्फर्ट और डिपॉजिट फॉर्मिंग हो सकता है कॉर्निया के ऊपर, तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है ये Netarsudil. इसके ऑप्शन में एक और है जो है मियोटिक या फिर कोलिनर्जिक एगोनिस्ट जो हम कहते हैं पिलोकार्पिन। तो पिलोकार्पिन जो टू परसेंट के आई ड्रॉप्स जो अवेलेबल होते हैं वो आप उसके ऑप्शन में यूज़ कर सकते हैं आंखों का प्रेशर कम करने के, because ये क्या करती है आउटफ्लो जो है वो बढ़ा देती है जो एक्वियस ह्यूमर है, और उसका आउटफ्लो बढ़ जाने से ऑटोमेटिकली प्रेशर कम हो जाता है। तो ये आई ड्रॉप्स क्या करते हैं, सिर दर्द करा सकते हैं, आंखों में दर्द होते हैं कुछ लोगों को, प्यूपिल आपकी थोड़ी स्मॉल हो जाएगी, स्मॉलर प्यूपिल, पॉसिबल ब्लर या फिर डिम विजन जैसा और नियर साइटेडनेस जैसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है ये एंटी कोलिनर्जिक ड्रग्स की, जिसका नाम है पिलोकार्पिन। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में दवाइयों के बारे में, उनके डोज के बारे में, कौन से उनके साइड इफेक्ट है, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशन, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए हमें nine zero one six three one two zero two zero पे ज़रूर से व्हाट्सएप करें या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड करें, और कोई भी क्वेरी हो तो हमें ज़रूर से कॉल या व्हाट्सएप करें हमारे हेल्पलाइन नंबर पे। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.